पिछले सेशन में हमने देखा था कि सेल में भी एक जिम ट्रेनर की तरह एक माइक्रोस्कोपिक माइक्रोबॉडी है जिसको हमने परऑक्सीसोम का नाम दिया। परऑक्सीसोम की एक स्पेसिफिक टाइप पाई जाती है प्लांट्स में, glyoxysomes. Glyoxysomes are the single membrane bound organelle. दूसरी इसकी अहम बात यह है कि it is present only in plants. And another very important thing, plants में भी ये सिर्फ oil rich plants में पाए जाते हैं। ऐसे पौधे जिनके सीड्स में, जैसे आ, हम कहते हैं कैस्टर है, सोया है, जिनके सीड्स में ऑयल ज़्यादा होता है उन प्लांट्स में पाए जाते हैं। और ये हर वक्त नहीं पाए जाते, उनमें भी एक स्पेसिफिक टाइम है, at the time of germination ये पाए जाते हैं। और इनका बेसिक काम जो होता है, इनके पास मुख्तलिफ एंजाइम्स हैं जिसमें ग्लाइकोलिक एसिड ऑक्सीडेज हैं, कैटालेज हैं, माल्टेज हैं। उनके अलावा इनमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट काम होता है, ये एक साइकिल को कंट्रोल करते हैं, एक साइक्लिक प्रोसेस को, जिसका नाम है ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल। इनको पहली दफ़ा डिस्कवर किया हारे बेवर्स ने, और इनका काम क्या था, ये फैटी एसिड्स को at the time of germination convert कर रहे थे सक्सीनेट में, फोर कार्बन मॉलिक्यूल। तो हमने सीखा कि glyoxisome पाए जाते हैं in plants. My name is professor G M Babar, head of department Punjab group of college Sialkot. जब हम किसी ऐसे बीज को मिट्टी में उगाते हैं जो ऑयल रिच है, एट दैट पर्टिकुलर टाइम जब germination हो रही है रूट एपेक्स में, शूट एपेक्स में, तो ये जो मॉलिक्यूल्स हैं फैट्स के, उनको कन्वर्ट करते हैं सक्सेनिक एसिड में। और जो सक्सेनिक एसिड है या सक्सीनेट है, it is a four carbon carbohydrate जो अल्टीमेटली ग्लूकोज की तरफ जाएगा। प्रोसेस को हम नाम देते हैं जी ग्लूकोनियोजेनेसिस। तो ये जो कन्वर्जन है फैट्स की इनटू द कार्बोहाइड्रेट्स, ये ऐसे पौधों में बहुत इंपॉर्टेंट है at the time of germination. Glyoxysome is basically, यहाँ पे मिसकंसेप्शन कि glyoxisome एक अलग से organelle है जो सिर्फ प्लांट्स में पाया जाता है, इट्स ओके, लेकिन ये बुनियादी तौर पर परऑक्सीसोम की ही मॉडिफाइड फॉर्म होती। आपकी समातों का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।